हेलो गाइज वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल और आप लोग सब कैसे हैं आप लोग सब अच्छे ही होंगे मेरे व्लॉग्स बंदे सेक्टर वाही चंडिगट में तो आज मैं आयो एक नए व्लॉग के साथ तो जैसे पिछे आप लोकेशन देख रहे होंगे एक आइ चंडिगट का उसके ब्लॉग ऑपोसिट है और जो लोग चंडिगट से उनको यह भी पता हुआ कि गेडी रूट जो है वह भी यहां से होके गुजरता है तो सेक्टर 10 में से गेडी रूट भी निकलता है गेडी रूट एक्चुली क्या है कि जो कॉलिज के लड़के हैं ग अगे आएंगे उन्हीं में दिखाता भी रहूँगा कॉनसा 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 हीरा गेडी रूट के अंदर आता है जहां पर लोग तो प्लॉजिज के बॉइज है वो गेडी मारते रहते हैं तो गाइस अभी मैं आया हूं यहां पर सेक्टर 10 में तो आज का मैं व्लॉग स्ट यहां पर मैं प्लस वन प्लस टू करी है तो वो स्कूल भी मैं आपको दिखाऊंगा डी वी कॉलेज है यहां पर काफी इंपोर्टन होम साइंस कॉलेज है काफी कुछ लेजर वैली है जो की ग्रीन बेल्ट है पूरे चंडीगड में जो यहां से स्टार्ट होती है तो मैंने मुजिएम के एंट्री के बहार ही मुझे कुछ मिला जो आपको दिखाना चाहता था मैं यह कि टेंक खड़ा यहां पर और यह टेंक किसका है यह इंडियन का टेंक नहीं आई है आप यहां पर पढ़ सकते हैं यह टेंक है पाकिस्तान का पैटोन टेंक M46 यह 1965 की जो इंटो पार्क बोर थी उसमें यह कैप्चर किया गया था और यह रिस्टोर है 58th anniversary भी आपर हो चुकी है यहां पर तो काफी अच्छा है यहां पर यह पाकिस्तान का टेंक है और इसके बिल्कुल opposite है museum national museum है यह कुछ ऐसी एंट्री है और यह दर को मुजिएम है जो मीन मुजिएम है museum and art gallery और वो I think सामने जो है छोटी सी building वह वाली वह चंडीगट museum है कि मैं पहले आयो स्कूल टाइम में तो मुझे थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है तो बाकि अंदर जाके आपको दिखाता हूं क्या कुछ है आज एक तो मौसम बहुत अच्छा हो रख है लगकल बारिश ह चंडीगट में तो काफी अच्छा मौसम है मुझे लग रहा था धूप वगर आने के लिए कि थोड़ा ओपन है यहां पर ओपन में थोड़ा चलना है तो मुझे लग रहता धूप नहीं है बिल्कुल भी अच्छा मौसम है हावा चल रही बहुत अच्छी आपे कुछ ऐसे यह बनाए हुए है वीच का एरिया यह फांटेन वगरा है इसकंदर मुझे नहीं पता क्या वीजन नहीं है किसीज के पत्थर है शायद पुराने कोई पत्थर में लेंगे वह रखेंगे और फांटेन होता हुग यहां पर भी एक स्कल्प्चर सा बनाए हुए और यहां पर लिखा हुआ है सारा कुछ क्या कुछ है यहां पर मैं थोड़ी सी एक वैसे बतार था आपको information यह detail information हम जाएंगे यहां पर national museum जो है museum and art gallery यहां पर वीडियोग्राफी होगी तो मैं पंदर से दिखा हूँ नहीं तो मैं clips आपको photograph वारा की वीडियो बनाके डाल दूंग तो मैं देखके आगया भी museum और art gallery जो है वो मैं देखके अभी आया और वहां पर वीडियोग्राफी लाओड नहीं थी इसलिए मैं अंदर कुछ भी नहीं वीडियो बना पाया क्योंकि देखे बनाने को मैं बना भी सकता था चुपके से लेकिन वह सहीं नहीं है कि अगर आपको बहुत ही detailed वीडियो है बनेगी इसमें अगर कोई specially इस museum को आता है तो पूरे दिन यहां पर spend कर सकता है क्योंकि इतने काफी details में और यह किस सीज का museum है जो इंडिया पागेस्तान अफगानिस्तान का जो बीच में गंधार एरिया बंत पड़ता है उस एरिया में जो जो आर् इसमें रखा हुए तो यहां पर काफी जाद समान रखा हुए वह गंधार sections है यहां पर आप आईए आपको काफी details में लेंगे coins वगर काफी रखा हुए बिहार और इस साइट से ही ज्यादा connected है महात्मा बुद्ध लेकिन यहां पर भी गंधार एरिया में भी काफी जो आर्केल जगल डिपार्टमेंट से जो खुदाई में समान निकला है उसमें महात्मा बुद्ध के monastery वगर के काफी जादे monuments है और idols है तो आप आईए बहुत करूँगा और इसके बाद अभी मैं जा रहा हूँ science museum वह भी इसके सामने ही है तो वहाँ पर जाओंगा वहाँ पर भी allowed नहीं वीडियोग्राफिय फोड़ो अगर मैं click कर पाया है वह मैं आपके साथ share करूँगा तो गाइस मैं आगया हूँ वापस बाहर एक्चली में वहाँ पर लाइट नहीं थी उस museum तो वह कहते कि अगर लाइट के मिन आप देखो तो आपको समझी नहीं आएगा तो इसलिए फिर कभी देखेंगे तो अभी हम जा रहे हैं आगे अपनी next destination पर sector 10 की तो अभी बाहर न यह पूरा पार्क है तो सामने आगर आपको रोड दिख रहा होगा तो रोड के उस पार है रोस गार्डन सेक्टर 16 तो यह ऐसे ही पार्क है यह काफी लंबा पार्क है सेक्टर 10 के बीच में से निकलता है तो गाइस यह है गौर्वर्मेंट कॉलिज ओफ आर्ट सेक्र 10 यह म और मुझे लग रहा है कि यहां पर शयद को इलेक्शन का टाइम चल रहा है पोस्टर बगर भी दिख रहे हैं यहां पर लग लग पार्टी इसके देगे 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 देवी कॉलेज तो गाइस आप हम आगे सेक्टर 10 के मार्केट में यह कुछ ऐसे दिखती मार्केट यहां के सेक्टर 10 के ज्यादा बड़ी मार्केट नहीं है कुछ तो आप हम थोड़ा वाक्थरूट कलते हैं मार्केट थाने के फूर्ट जोइंट्स काफी अच्छे आपको मिल जाएंगे आपको जब भी कोई स्टूडेंट एरिया या कॉलेज बगर गया यह उनिवेस्टी के पास कोई सेक्टर मिलता है या उस सेक्टर में अगर कोई कॉले आप कभी आएं तो सेक्टर 10 के बेक्सेट की जो मार्केट उसमें भी आप आ सकते हैं यह स्पाइब बैंक और उसके बाद ही सामें चोटे बूट्स हैं यहां पर भी खाने पीने का काफी कुछ आपको मिल जाएगा और जो मैंने आपको चीज दिखा नहीं सी सबसे पहला होटल मांट यू अभी नाम आपको के लिए नहीं दिखा होगा कि भी थोड़ी है होटल मांट यू यह सेक्टर 10 में चल लिगड़ा पहला फाइव स्टार होटल अभी तो काफी खुल गया है सेक्टर अलाग लग सेक्टरस में लगे सेक्टर 10 में सबसे पुराना हुआ करता है तो जब भी कोई भी सेलिबर्टी आना है या तो इसी होटल में रोका करते तो यह थी मार्गेश्ट अब हम हम चलते हैं अपनी नेक्स डेस्टिनेशन पर अब मैं आपको नेक्स दिखाता हूँ अपना स्कूल वह भी सेक्टर 10 में है तो आपको दिखाता हूँ जहां से म अंदर तो अभी हम अंदर पर नहीं जाएंगे कि हम भी किसी प्राइवेसी नहीं डिस्टर्ब करना जाता है क्योंकि अलावड हो या ना हो ऐसा अच्छा नहीं लगता और इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर यह बिजली घर है यहां भी मैं कई बार स्कूल के साथ लेकिन चलो वह आपको कभी फिर अगले किसी व्लॉग में बताएंगे तो अभी हम चलते हैं अपनी नेक्स देस्टिनेशन पर तो फ्रेंट्स यह है सामने सेक्टर 10 का होम साइंस कॉलेज फॉर गल्स यह बिल्कुल ऑपोजेट है यहां पर सेक्टर 16 का जो ह और डिवाइड करते हैं सेक्टर 10 और 16 को सो गाइज यह था मेरा आज का व्लॉग तो यह मैंने कवर किया सेक्टर 10 चंडिगर्ड आपको कैसा लगा मुझे बताएगा फीडबाइक जरू दीजीगा कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं कैसा लगा और यह बताएगा अगर कुछ कमी हो तो भी मैंने अपनी तरब से कोशिश करी सारे जो भी चीजे थी सेक्टर 10 में उसको कवर करने की अगर कुछ मिस हुआ तो भी आप मुझे वताएगा मैं कोशिश करूंगा अगले सेक्टर में वो कमी ना है तो फ्रेंट्स यह था आज का व्लॉग तो अब हम मि हुआ है झाल झाल